हरे कृष्णा, आज की कहानी में आपका प्रेम से स्वागत है। दो गिलहेरियां एक पेड़ पर चड़ कर खेल रही थी। एक गिलहेरी को भगवान पर पून विश्वास था, श्रद्धा थी। कोई कुछ वो भगवान को धन्यवाद देती थी। दूसरी गिलहेरी बिलकुल भी भगवान को नहीं मानती थी। और कहती थी भगवान के बारे में सोचने वाला बुद्धिमान नहीं होता। एक दिन दोनों खेल रही थी, बहुत मुझन हो रहा था। अचानक भग्त गिलहेरी फिसल गई और गिर गई। वो बोली मुझे कोई चोट नहीं आई, बस पेट में थोड़ा दर्थ है, भगवान ने बचा लिया। पेड़ वाली गिलहेरी हसी और बोली अरे मैंने थोड़ी पूछा, तुमसे कि भगवान ने तुमें क्यों गिराया। ये कहकर भग्त गिलहेरी का उपहास किया। भग्त गिलहेरी कहती है, कोई कारण होगा जो भगवान ने मुझे गिराया। वो आसमान की ओर देखकर आँखे बंद करकर भगवान का धन्यवाद करने लगी। जैसे ही आँखे खोली उसने एक भयानक द्रिश्य देखा। पेड की गिलहेरी के पास एक सांप था। बातों में और उपहास में उसकी आवाज नहीं आई। सांप ने पेड की गिलहेरी को निगल लिया। तब कारण पता चला कि भगवान ने क्यूं गिराया था उसको पेड से। कभी कभी जब हम ठोकर खाते हैं तो ये दुनिया उपहास करती है। परंतु हमें भगवान पर पूर्ण विश्वास रखना चाहिए के हमारी भलाई के लिए हो रहा है। भगवान दया निधान है, करुना निधान है, वो हमें कभी कष्ट नहीं दे सकते। हमें सदा भगवान का धन्यवाद करना चाहिए। सर्वम, श्री क्रिश्न, अर्पनम।